Hello Everyone, आज हम बनाएंगे सोया लीव्स की रेसिपी, जिसे मैंने मक्की के आटे में डाल के बनाया है। बहुत ही बेनिफिशियल रेसिपी है ये। सोया खाने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। सोया खाने से एक तो हमारा जो वज़न है वो कंट्रोल में रहता है और ये हमारे ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल में रखता है। सोया जिसे कि हम सौंफ भी बोलते हैं, इसे हम सौंफ के पत्ते भी बोलते हैं। इसकी आज मैं आपको रेसिपी बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में लगभग एक कप मक्की का आटा लिया है, जिसे हम मेज़ फ्लावर भी बोलते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया लीव्स, यानी कि सौंफ के पत्ते। इसे मैंने अच्छे से धो के बारीक बारीक काट लिया है। वो मैं इसमें लगभग आधा कप ये सोया लीव्स ऐड कर रही हूँ। और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा, आधा चम्मच मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच कटी हुई हरी मिर्च और आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक। इन सब चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बाद में इसमें पानी ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पानी से गूंद लेंगे। बहुत हार्ड डो नहीं बनाना है आपको, एक सॉफ्ट डो हमें इसका तैयार करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम इसका डो तैयार करेंगे। आप देख रहे हैं कि इसका मैंने एक सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मसल के बिल्कुल सॉफ्ट कर लेंगे, ताकि जब हम इसकी चपाती बनाएं तो हमें कोई परेशानी ना हो। आप देख रहे हैं कि ये हमारा डो बनके तैयार है। अब मैं इसमें से थोड़ा सा आटा लूँगी और उसका पेड़ा बना के उसे अच्छे से रोल कर लेंगे और ऐसे ही साइड से दबाते हुए हम उसे फ्लैट कर लेंगे और इसकी एक चपाती बना लेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमें इसकी साइड्स पे प्रेशर डालना है और ऐसे ही घुमाते हुए इसकी चपाती बना लेनी है। आप देख रहे हैं कि बिल्कुल परफेक्ट ये हमारी रोटी बनके तैयार है। अब हम इसे सेक लेते हैं। यहाँ पे एक तवे पे मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाया है और हम इस चपाती को दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। दोनों तरफ हम घी लगा के इसे ऐसे ही तवे पे सेक लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना घी के भी बना सकते हैं।
बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है ये खाने में और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। अब आप देख रहे हैं कि जो हमारी रोटी है वो दोनों साइड से अच्छे से सिक चुकी है और ये बनकर तैयार है। और ऐसे ही हम घी लगा के अपनी सारी जो रोटियां हैं ऐसे ही बना लेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इन सर्दियों में ये सोया की चपाती ज़रूर बनाएं, क्योंकि इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। ये हमारे डाइजेशन को तो इम्प्रूव करता ही है, साथ-साथ ये हमारी हड्डियों को भी मजबूत करता है और इसमें बहुत सारी एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमारे ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करती हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।